नव वर्ष की ढेर सारी शुभकामनाएँ। 2024 का साल शुरू हो गया है। इन बीते हुए वर्षों में हमने बहुत कुछ पाया और बहुत कुछ खोया। जनवरी की कड़ाके की ठंड शुरू हो गई है। नववर्ष का जश्न भी जोरों पर है। इस धूम धमाके में हमने, हमें अपनी सेहत का भी ध्यान रखना ज़रूरी है। दिल्ली का प्रदूषण जो केवल दिल्ली तक ही सीमित नहीं है, बल्कि पूरे भारत में हवा में मिलने वाले सूक्ष्म धूल कणों, कोहरे से क्या दुष्प्रभाव पड़ता है और वेदों में इस प्रदूषणों के बारे में क्या मानना है, आज हम जानेंगे। चिकित्सा विज्ञान के अनुसार ठंड के दिनों में नकारात्मक विचार आते हैं, जिससे मानसिक तनाव जैसी समस्याएँ बढ़ जाती हैं। अस्थमा जैसी बीमारियाँ होती हैं। प्रदूषण के दुष्प्रभाव से बचने के लिए प्राचीन ग्रंथों में ऋषि मुनियों ने दूषित वायु को शुद्ध करने और आसपास के परिवेश को स्वच्छ रखने एवं वायु की गुणवत्ता का स्तर बढ़ाने के कई उपाय बताए हैं। अभिज्ञान शकुंतला में शकुंतला स्वयं जल न पीकर अपने वृक्षों को सींचती है। महर्षि वाल्मीकि ने भी अपनी रचनाओं में पर्यावरण संरक्षण में सर्वत्र महत्व दिया है। चित्रकूट में श्री राम अपने भाई भरत से प्रश्न करते हैं, क्या उनके राज्य में वन सुरक्षित है? यानी वनों के सुरक्षित होने से ही जीवन मंगलमय हो सकता है। श्री राम ने वनवास अवधि प्रकृति के बीच रहते हुए बिताई थी। उन्होंने पेड़ पौधों एवं जीव जंतु को अपना परिवार माना और पर्यावरण प्रदूषण का समाधान वैदिक ऋचाओं में, वैदिक ऋचाओं में भी मिलता है। वैदिक ऋषियों के अनुसार शुद्ध वायु आयुर्वर्धक और शुद्ध शांतिदायक होता है। उनसे हृदय और आदि रोगों से मुक्ति के लिए हरियाली के वातावरण में प्रातः एवं साय शुद्ध वायु के सेवन की सीख दी है। ऋषि मुनियों को ज्ञात था कि पीपल और ढाल जैसे वृक्ष दिन रात ऑक्सीजन छोड़ते हैं, तभी वे ऋग्वेद और यजुर्वेद में पीपल के नीचे बैठने एवं पलाश के समीप बस्ती बसाने के निर्देश देते थे। वेद पुराण के अनुसार घर के घर के उत्तर में पाकड़, पूर्व दिशा में तट, दक्षिण में आम और पश्चिम दिशा में पीपल का पेड़ शुभ माना जाता है।
यजुर्वेद में वृक्षों और वनस्पतियों की पूजा बताई गई है, यानी वृक्षों को देवों का वास माना गया है। गीता में कृष्ण वृक्षों में स्वयं को पीपल बताते हैं। पीपल का पेड़ दिन रात प्राणवायु ऑक्सीजन देता है। फलों का राजा आम भी बहुत उपयोगी है। श्रीफल और नीम को आयु प्रदाता माना जाता है। नीम औषधियों से भरपूर होता है। तुलसी त्रिदोष नाशक है, जिसकी गंध से वातावरण शुद्ध और प्रदूषण रहित हो जाता है। पद्म पुराण में आंवले के वृक्ष को विष्णु का प्रिय माना जाता है। विटामिन सी से भरपूर आंवला उदर एवं नेत्र विकार में ठीक करता है। वेदों में सूर्य की जगत को आत्मा कहा गया है। सूर्य सभी प्राणियों, वनस्पति और जीव जंतुओं में जीवन का संचार करते हैं। कीटनाशक सूर्य की किरणें हृदय और पीलिया जैसी रोगों में लाभदायक माना जाता है। आयुर्वेद के अनुसार पीपल, गुगुल, वट, अर्जुन एवं शिखंडी के वृक्ष जल को प्रदूषण मुक्त करने की क्षमता रखते हैं। वैदिक शांति पाठ में पृथ्वी, जल एवं औषधि सहित संपूर्ण लोक कल्याण की कामना की गई है। हम प्रकृति की शरण में जाकर ही सदा खुश रह सकते हैं और स्वस्थ रह सकते हैं। इसलिए प्रकृति की ओर लौटने के संदेश से हमें जीवन में आत्मसात करना ही होगा और हमें प्रकृति को बढ़ावा देना होगा, पेड़ पौधों और जानवरों की सुरक्षा का भार लेना होगा। तो आपका इस बारे में क्या मानना है? क्या वृक्षों की सुरक्षा अनिवार्य है या नहीं? क्या वेदों में बताए गए इसके लाभ हमारे लिए ज़रूरी हैं या नहीं? मेरे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर एंड subscribe करना ना भूलिएगा। Thank you very much.